जैशी किशना दोस्तों राधे राधे मेरे चैनल लर्निंग विससी हमें आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आज मैं फिर से एक नैट की बहुत प्यारी सी सोबर डीसेंट और आपको बहुत जल्दी आ जाएगी बनाना बहुत कम फैब्रिक में बन जाएगी इसमें म पहले छोटी सी एक रिक्वेस्ट अगर से मेरे चैनल पर नहीं महमान है और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के निचे जो रैट सब्सक्राइब का बटन आता है उसे प्रस कर दीजिए ताकि मेरे आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आ आ रहे हैं और छे निंबर के काना जी के लिए हम पांच इंची चोड़ा और लगबग साट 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 से पैसेट इंची लंबी हम यह नैट की पट्टी एक कट कर लेते हैं अब इसमें हम सबसे पहले क्या करेंगे चुनेटर रालेंगे दूस्तों यह मेरे पस सिंग पूरी जो मेरे किनारे हैं इसके यह देखें डिजाइन को हम जो हमने सोचाता है उसको चेंज कर देंगे यह हमारे पास जिस तरीके से कपड़ा फैबरिक होता है उसी के अकॉर्डिंग हम डेजाइन डालते हैं तो इसको हैना यह किनारों से यह जो कॉर्णर इसका मैं गोल कट कर और नेट में सबसे अच्छी बात होती है कि हमें कहीं पर इसलाई मोड़ना नहीं होता है कहीं पर हमें ज्यादा इसमें दिमाग नहीं लगाना पड़ता वर आसानी से यह हमारी नेट की पुशाकें बन जाती है तो अब इसको हम जब चुन्नट डालेंगे न तो यह आप करनीकाइक हम एदयेयं कुछ एञे कुछ नएया पना जाएगा तो चलिए इतना हम करके बताते हैं आपको गो कि दिखिए हमने इसको हमारी गोलाई है इसको center में लिया, इधर की गुलाई को भी हमने center में लिया, इसको एक दूसरे पर ऐसे overlap किया, अब ये ठाकुजी की कमर हमारी जितनी है, ये 6 निमबर के ठाकुजी की है, तो लगवग साड़े 5 इंची ठाकुजी की कमर रहेगी, तो उसको उसकी according साड़े 5 इंची में हमें य तो वो दिखाई देता, वो अच्छा नहीं लगता, इस तरीके से हमने overlap कर दिया, ये दिखाई भी नहीं देना, और देखने में भी अच्छा लग रहा है, एक पर से ऐसे गुलाई आ गई है, अब इसको हम लेस को यहां से लेकर कि यहां सब ताक देंगे, या तो आप इसी दोरी जैसी है, तो हम इसी को एक्स्टा ले लेते हैं, ये तो चार इंची हम यहां से और चार इंची हम यहां से एक्स्टा बानने के लिए ले ले लेते हैं, साथ में हमारी लगबस साड़े पांच इंची लेसी है, हमारी बीच में आईगी, इसको हम पहली यहां से लेकर क यहां तक लगा लेते हैं और चार इंची दोनों तरफ एक्स्ट्रा चोड़ते हैं अब हमारा यह घेर तयार हो गया और बहुत खुबसूरत लग रहा है अब इसमें हम कुछ डिजाइन डालने के साथ चोली भी तयार कर लेते हैं उसके लिए मैंने फ्लोरेसेंट वाला यह फ यह फ्रिल तयार कर लेते हैं पचास इंच पुरा का पूरा इसी अब इसके ऊपर हम लेइस लगा लेंगे यह जो लेस हमने घेर में लगाई है उसी लेस को यहां से हम ऐसे टक कर देते हैं थोड़ी से हमारी उपर से फ्रिल भी दिखाई दे यह वाला पट्टि हमने पूरी कर लिए अब इसको क्या करेंगे हम इसको देखे यहां से लगाना शुरू करेंगे एक तो हम सेंटर से लगाना हुप करेंगे यहां पर च्छोड़ करके यहां पर ले आएंगे देखें ऐसी और यह हमारे ठाकुजी के कंधे पर से एक साइट के सोल्डर पर से आती हुई बैक में चली जाएगी यहां पर हम टक कर देंगे बाकी हम ऐसे ही छोड़ देंगे तो यह हम लगा करके आपको दिखाते हैं पहले इसको हमें मशीन से नहीं लगाना है केवल हम यहा पर लिया है मैंने यह देखें ऐसी हमारे जैसे ठाकुजी की कमर में करदनी लगी हो इस तरीके से डिजाइन आ गया और यह हमारे एक साइट का सोल्डर ओफ रहेगा और यह हमारे ऐसे पीछे चला जाएगा फिर हम इसको ऐसे तरीके से बांदेंगे पीछे बैक में ले जा इसकी जटपट एक कैप और बना लेते हैं कैप के लिए देखिए हमने ग्रीन कलर की नैट को छे वाई छे का पीस लिया इसको गोल कट कर लिया है और इसमें हम क्या करेंगे ऐसे महीन महीन चुनटें चार तरफ डाल करके और इसे एक 6 इंची के घेरे में तयार करेंगे हमारी पिंक वाली इसमें भी हम महीन महीं चुनटें ऐसे करके डाली कि इदिके हम इस मोंच नल्यको फ्रेइसे हम speaking पलेट्स डाल लींगे छोटी च्रुटी जैसे हम नेजिदे कि फुशाट कि अंदर डाली दिए उछी तरिके से इसमें हम छोटी उप सब्सिद्द पलेट सीटार निपके हैं इसमें हमने चुंटने तैंडम टे लि Hm हम क्या करेंगे इसस को फर से लगाएंगे ऐसे टक कर लेते हैं पूरी गोलाई में यहां से लेगर की हाँ तक इसको देखे हमने ऐसे जोड दिया है और जैसे हमने घिर को ओнул लप किया इस तरीके तरीके से जैसे हमने घेर में लगाई थी और यहां से लगाते हुए यहां तक ले आए हुए तो देखे दोस्तों हमारी यह कैप बन गई खुबसूरत सी यह देखे पहना करके बड़ी प्यारी लगेगी आगे हमने यह से ओगर लैप किया हुआ है यहां पर यह दिखाई दे जॉइंट उसको चुपाने के लिए बूटी लगा देंगे हम ऐसे करके यह और भी खुबसूरत हो जाएगी और हाइलाइट हो जाएगी साथ हमारी ड्रेस भी तैयार हो गई है तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शियर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी आगे की वीडियो तक के लिए धन्यवाद